पतले कपड़े पहनकर पीठ के बल लेट जाइए। अपनी हथेलियों से कप का आकार बनाकर छाती के भाग पर कलाइयों का उपयोग करते हुए थपकियां दें। थपकियों का दबाव तथा दर इतना रहे कि आपको कोई परेशानी ना हो। यह प्रक्रिया फेफड़ों के बलगम को निकालने में बहुत उपयोगी है तथा हर चार से छः घंटों में दोहराई जा सकती है। इसके बाद कलाइयों से छाती के भाग पर कंपन दें। इस प्रक्रिया के उपरांत छाती विस्तार व्यायाम का अभ्यास करें। गहरी साँसें लें। हाथों को सामने से ऊपर ले जाएँ, नीचे ले आएँ और हाथों को बाहरी ओर से ऊपर ले जाएँ और नीचे ले आएँ। फिर से गहरी साँसें लें। धन्यवाद।